कोरोना वायरस का इलाज ढूँढने के लिए दुनिया भर में कई ट्रायल चल रहे हैं और दरअसल इसराइल के रक्षा मंत्री ने यह ऐलान कर दिया है। उन्होंने अपने डिफेंस बायोलॉजिकल इंस्टीट्यूट ने, जो जैविक और रासायनिक बम बनाने में जाना जाता है, और उस डिफेंस बायोलॉजिकल इंस्टीट्यूट ने कोरोना वायरस की वैक्सीन ईजाद कर ली है और इस इसराइल के इंस्टीट्यूट द्वारा बनाया गया एंटीबॉडी कोरोना वायरस को मरीज़ के अंदर ही, यानी कि उसके शरीर के अंदर ही मार देता है और ये मोनोक्लोन तरीके से उस वायरस को मरीज़ के अंदर मारने का एंटीबॉडी इसराइल के डिफेंस बायोलॉजिकल इंस्टीट्यूट ने पूरी तरह से तैयार कर लिया है और ये एक बहुत ही खुशी की खबर है क्योंकि इसराइल ने इस महामारी को निपटने के लिए जहाँ युद्ध स्तर पर काम किया ही है और वहीं डिफेंस बायोलॉजिकल इंस्टीट्यूट जहाँ पे डेढ़ सौ वैज्ञानिक काम करते हैं और ये डिफेंस बायोलॉजिकल इंस्टीट्यूट इसराइल के प्रधानमंत्री को सीधी रिपोर्टिंग भी करता है और इसी कारण से इस कोरोना महामारी की वैक्सीन में बहुत ही जल्द सफलता मिल सकती है और बहुत ही बड़े पैमाने पे इसका प्रोडक्शन भी शुरू हो सकता है। हालाँकि इसराइल के रक्षा मंत्री ने ये ऐलान कर दिया है, उन्होंने कोरोना वायरस की वैक्सीन खोज ली है और अब हम इसको पेटेंट कराने के लिए काम करेंगे और इसके पेटेंट के ज़रिए पूरी दुनिया में बड़े स्तर पर इस कोरोना वायरस की वैक्सीन का एक मैन्युफैक्चरिंग होने जा रही है। और चाइना ने जिस तरह से इस महामारी को जन्म दिया, मगर चाइना के बड़े बड़े साइंटिस्ट मिलकर भी इस कोरोना वायरस की एंटीबॉडी अभी तक नहीं बना सके हैं। मगर इसराइल के रक्षा मंत्री ने जिस तरह से दावा किया है, उस तरह से 36 लाख मरीज़ जो इस कोरोना वायरस की वजह से संक्रमित है, उनके लिए खुशी और राहत की खबर हो सकती है। अगर इसराइल की ये एंटीबॉडी काम कर जाती है तो लेकिन इसराइल ने एक राहत की खबर इस मुश्किल की घड़ी में दी है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें और आगे ऐसे ही खास खबर देखने के लिए मेरे साथ बने रहे। जय हिंद, जय भारत।